कि नवस्कार दोस्तो मैं जो तषारी पंडित राजगुर सर्मा आप सभीयों करता हूँ नवस्कार और आप सभीयों करता हूँ अभी नंदन और मेरे दोस्तो में आप से बताना चाहता हूँ और गोज़ा ध्यान से सुने आज जह每 VIC बताने आ करता है बहुत दिक्कत करता है बार-बार आप पे कुछ न कुछ अन्याय करता है तो ऐसे सत्रू सो कि सांत करने के लिए ऐसे सत्रू को अपना बनाने के लिए ऐसे दुस्मन को अपने बसमें करने मेरे के लिए मैं छोटा से उपाय आपको बतावागा तो मेरे दोस्तों वो तरीका बहुत ही और चोटा सा है लेकिनra दोस्तों मैं इस बात को रोक कर आप सभी से पिर कहना चाहता हूं मेरे दोस्तों और आपने हमारे सम० ग्यान fak Suddenly या हमारे चैनल सब्ध ज्यान को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और हमारे फेस्बुक पेज को भी ज़रूर लाइक करें शेर करें और जो भी हमारी ओडियो वीडियो आपको पसंद आती है अच्छी लगती है तो मेरे दोस्तों आप उसके बारे में हमें भी कॉमेंट कि करें और आगे को उसे मिल्षा डिया तो मेरे दोस्तों जो मैं आपको बताता हूं अगर वह आपकी में नहीं आती है 372-42-42-43 तो मेरे दोस्तों आप मेरे इस नंबर को आप मौवाइल में एड़ कर दीघे और कभी भी कोई संकट की कोई उपाय को विधिया पूछनी हो मुझसे किसी के बारे में किसी समश्या का हल पूछ पूछना हो किसी ग्रहे के बारे में आपको पूछना हो तो आप मुझे कॉमेंट कर सकते हैं मुझे कॉल कर सकते हैं मुझे से पूछ सकते हैं तो मेरे दोस्तों मैं पड़ी बात को यहीं खत्म करती है अब तुमको यह बता देना चाहता हूं कि अगर जो तुम्हारा कोई सत्रू है कोई आपका दुस्मन है या आपका बैरी है तो उसके साथ आप क्या करोगे आप लाल चंदन की साही बना लीजे लाल चंदन की साही बना लीजे और उसे भोज पत्र पर उस दुस्मन का नाम लिखकर एक भोज पत्र लाइए उस पर उस लाल चंदन की साइंस से उस दुस्मन का नाम लिखे और उस भोज पत्र को आप एक सहद की सीसी में एक सीबरतर में शहेतम आप दुबो दीजे और उसे बढ़ दबा जब कर एद दीजे जब तक वह यंत्र वह भोजपत्रों सऺे के अंदर है बार है उसके राइगा आपका ऊपर य मारेखा लेकिन आप इसको उसके यूज प्ता करता है जो आपका दुस्मन है जो आपको परिशान करता है तो मेरे दोस्तों मैं अपनी मानी को हिम्राम देता हूं और आप सभी को करता हूं नमस्कार लेकिन जाने से पहले आप सभी से कहना चाहता हूं मेरे दोस्तों अगर आपने हमारा सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेर और योडियो वीडियो को आप लाइक करें और मेरे फेस्बुक पेज़ को भी आप जरूर लाइक करें तो मेरे दोस्तों मैं अपनी वारी को हिवरा देता हूं और जात अवियास भी करता हूं नवस्कार